हमारे लड़कियां आजकल पढ़ रही हैं लेकिन लड़के नहीं पढ़ रहे हैं, तो ज़रा लड़कों पे ध्यान रखिए। उनके लाड आप कर रहे हैं लेकिन इतने भी लाड मत कीजिए ताकि वो बेकाबू ना हो जाए।
आज हम अंजुमन इस्लाम के जो प्रेसिडेंट है, जिनकी प्रेसिडेंसी में अंजुमन इस्लाम देखी जा रही है कई करीब चौदह साल से, आज हम उनसे मुलाकात कर रहे हैं, ख़ास मुलाकात। एक्चुअली काफ़ी कुछ दिन पहले एक, एक मैगज़ीन आई है जिसमें महाराष्ट्र के 101 इन्फ्लुएंशियल पर्सन के नाम आए, जिसमें बड़े बड़े दिग्गज नेता है महाराष्ट्र के, सेलिब्रिटी है, स्पोर्ट्स पर्सन है, और वही एक फ़ख्र की बात है कि एक मुसलमान शख्स जिनका नाम है ज़हीर काज़ी, उनके बारे में आप देख सकते हो, पूरा एक आर्टिकल आया है ये बुक में। आप प्लीज़ कैमरा भाई ये जूम कर सकते हैं आप जी। इसमें लिखा गया है अंजुमन नेता। तो वैसे हम जानना चाहेंगे ज़हीर काज़ी साहब, आपका स्वागत है F3 News में।
जी आ, ये जो 101 प्रभावशाली महाराष्ट्रियन करके जो किताब छापी गई मराठी में, आ, इसमें बहुत सारे लोग हैं जो पॉलिटिक्स के हैं, स्पोर्ट्स के हैं, साइंटिस्ट है, एजुकेशनिस्ट है, डॉक्टर्स है, और जो भी लोग महाराष्ट्र में जिनकी छाप है उनको उन्होंने इंक्लूड किया है।
जी। जी।
और मुझे ये लग रहा है कि ये ऑनर जो दिया है ये अंजुमन के लिए है और पूरे कम्युनिटी के लिए। मेरा ज़ाती इससे कुछ लेना देना नहीं मेरे हिसाब से ऐसा जी।
ये आपका बड़ापन है सर।
तो ये हमारे इदारे के लिए एक ऑनर है। और गुज़िश्ता चौदह साल में जब से यहाँ के ज़िम्मेदारान ने मुझे ये ज़िम्मेदारी दी सदर मोहतरम की यहाँ की, तो अंजुमन ने बहुत तरक्की की है अलग अलग लेवल पे।
जी। जी।
जैसे एक्सपेंशन होता है, नया क्या शुरू हुआ है, तो हमने आने के बाद एक बहुत बड़ा बेहतरीन कैंपस पनवेल में शुरू किया, जहां एक इंजीनियरिंग कॉलेज बना, एक आर्किटेक्चर बना, एक फार्मेसी कॉलेज बना, एक नया शानदार पॉलिटेक्निक बना जो महाराष्ट्र का सेकंड लार्जेस्ट है।
जी। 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 जी।
और वो कैंपस आज वर्ल्ड क्लास कहा जाता है, जिसमें ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन और पीएचडी भी है।
ओके।
और उसके साथ साथ हमने एक नया कॉलेज भी काम की, कायम किया जो मरहूम बैरिस्टर यार अंतुले साहब के नाम पे चल रहा है। उसके साथ साथ हमने नए तरीके से होम साइंस कॉलेज यहाँ वीटी पे ले आए और करीब तीन चार नए जूनियर कॉलेजेस को हमने इस्टेब्लिश किया और नए स्कूल्स भी शुरू किए। और उसके साथ साथ जो एग्जिस्टिंग हमारे अदारे हैं उनको बढ़ाया गया, एक्सपैंड किया गया।
जी।
और मिसाल के तौर पे आप वीटी कैंपस में देखें कि छः मरले की नई बिल्डिंग बनाई गई, जहां सिक्सटी एडमिशन थे एमबीए के तो वन हंड्रेड एंड एटी हो गए, तीन गुना।
जी। Very nice.
और केटरिंग कॉलेज को भी हमने इमारत को और एडिशनल फ्लोर्स बनाए। उसकी वजह से हमारे दो केटरिंग कॉलेज बने एक के बजाय, और जहाँ सिक्सटी का एडमिशन था आज थ्री हंड्रेड का इंटेक है। इस तरह से साबुर सिद्दीक इंजीनियरिंग कॉलेज में भी एक एडिशनल फ्लोर्स बनाने के बाद हमारे तादाद जो एडमिशन इंटेक थी वो थर्टी परसेंट बढ़ गई। इस तरह से जहाँ जहाँ हमारे प्रोफेशनल कॉलेजेस थे वहाँ का इंटेक भी बढ़ा और नए कॉलेजेस भी बने, जिसको कहते हैं एक्सपेंशन और कंसोलिडेशन। इसके साथ साथ एक और एक अच्छी बात यह रही कि पहली बार अंजुमन का रिसर्च सेंटर्स बने।
ये वेरी नाइस।
एक पीएचडी रिसर्च सेंटर हुआ business management Allana institute business management में, एक अकबर पीरभाई कॉलेज में भी पीएचडी रिसर्च सेंटर बना और पनवेल का इंजीनियरिंग कॉलेज भी रिसर्च सेंटर बना।
जी।
और अभी आने वाले साल में केटरिंग कॉलेज का भी पीएचडी सेंटर बन जाएगा। इस तरह से अंजुमन केजी से लेके पीएचडी तक तालीम दे रहा है। यही नहीं बल्कि अंजुमन का जो मेयार था, तालीमी मेयार, वो उसको ऊंचा करने की कोशिश हुई और बहुत हद तक हम कामयाब भी हुए।
जी। जी।
हमारे बच्चे खास करके हायर एजुकेशन, प्रोफेशनल एजुकेशन के बच्चे हिंदुस्तान में नेशनल लेवल पे भी और इंटरनेशनल पे भी बहुत इनामात हासिल किए, उन्होंने अपना एक मकाम बनाया।
बिल्कुल।
और जितने यूनिवर्सिटी के नताइज आते उसमें भी गोल्ड मेडल्स कई हमारे बच्चों को और बच्चियों को मिले। अभी भी हाल में होम साइंस कॉलेज की बच्ची को गोल्ड मेडल मिला पूरे यूनिवर्सिटी में, फर्स्ट आई, यूनिवर्सिटी में फर्स्ट आई, और वो हाफिज़ कुरान थी और उसको पांच गोल्ड मेडल मिले।
जी। जी।
एसएनडीटी यूनिवर्सिटी के पचास साल तारीख में कोई भी एक स्टूडेंट ने इतने गोल्ड मेडल एक साथ नहीं लिया। और उसके दूसरे साल ही एक नॉन मुस्लिम हमारी छोटी बच्ची, उसको उसको भी टॉप पोजीशन मिला यूनिवर्सिटी में। इस तरह यूनिवर्सिटी में टॉप रैंकिंग आ रहे हैं और नेशनल लेवल पे हमारे बच्चे बड़े कामयाबी हासिल कर रहे हैं और साथ साथ इंटरनेशनल लेवल पे भी। इंटरनेशनल लेवल पे एक बड़ी कामयाबी ये हुई कि 2012, 13, 14 के अंदर हमारे बच्चों ने छोटा प्लेन बनाने के कंपटीशन में अमेरिका में हिस्सा लिया और वो कंपटीशन में तीन साल मुसलसल first second first second world में पोजीशन हासिल की। और ये सब जो इस पे नेट पे आप जाओगे तो सब ये मिलेगा।
जी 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 बिल्कुल।
तो हमने क्या किया कि जो इदारे थे तादाद बढ़ाई, जो इदारे थे उनको और मजबूत किया और उस इदारों में एडमिशन की तादाद बढ़ा दी, मेयार को बढ़ाया और साथ साथ अंजुमन का जो ब्रांड आज बना है गुज़िश्ता चौदह साल में, वो सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं बल्कि हिंदुस्तान के बाहर।
जी। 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 जी।
मिसाल के तौर पे अंजुमन ने अपना एक ब्रांच कहिए अमेरिका में खोला है और उसका इनकम टैक्स एग्जेम्पशन आया, रजिस्ट्रेशन भी हो गया और बोर्ड भी बन गया।
हम्म। Very nice.
तो इंशाअल्लाह वहाँ हमारे बच्चे जो पोस्ट ग्रेजुएशन जाते हैं उनको मदद मिलेगी, हमारे टीचर्स एक्सचेंज होंगे, फंडिंग के लिए आसान होगा और यूनाइटेड नेशंस के ऑर्गेनाइजेशन से हम जुड़ जाएंगे। और हमारे जो बच्चे बड़ी तादाद में हिंदुस्तान के बाहर हैं उनका एक एलुमनाई बनाया जा रहा है और फ़िलहाल एक लाख बच्चे रजिस्टर हो चुके हैं।
वेरी नाइस।
और हमारे साबू सिद्दीक इंजीनियरिंग कॉलेज के बच्चे अमेरिका, कनाडा, यूरोप में बड़े बड़े पोजीशंस में एस बन गए हैं, तो उनका भी हमने एलुमनाई बनाया है। तो इस तरह हम हिंदुस्तान के बाहर भी जा रहे हैं। और अक्सर लोग पूछते हैं अभी तुमने इतने कॉलेजेस बनाए तुम्हारे दौर में, अभी पाँच साल में क्या?
हम्म। हम्म।
तो पाँच साल में देखिए हमने हमारे दौर में बहुत बड़ी ज़मीन ख़रीदी शोलापुर में, वहाँ एक कैंपस बनने जा रहा है, एक फार्मेसी कॉलेज बन रहा है, डिग्री कॉलेज बन रहा है, एक स्कूल बन रहा है और एक स्किल डेवलपमेंट सेंटर बन रहा है।
जी।
उसके बाद गोवा में हमको जगह दी गई है अभी, तो गोवा में एक केटरिंग कॉलेज और एक इंटरनेशनल स्कूल बनाने जा रहे हैं।
जी।
और अभी साबू सिद्दीक में काम अभी शुरू ही हो रहा है, सात मंजिला बिल्डिंग बनाई जा रही है एक लाख पचास हज़ार स्क्वायर फीट की, जिसमें मास्टर्स हो जाएगा, पीएचडी होगा, रिसर्च सेंटर होगा। और वो प्रोजेक्ट को करीब तीन साल लगेंगे। फंडिंग का भी सब इंतज़ाम हो चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं अल्लाह के फजल से। और अब हम एक जगह ढूंढ रहे हैं जहां हम मेडिकल कॉलेज, डेंटल, नर्सिंग और, और होम्योपैथिक कॉलेज शुरू करने जा रहे हैं। तो जगह इंशाअल्लाह भिवंडी के करीब कहीं हम लेने जा रहे हैं, वो होने के बाद वो भी शुरू हो जाएगा। आने वाले पाँच साल में ये सब प्रोजेक्ट्स कंप्लीट होंगे और इतने प्रोजेक्ट्स हमने ऑलरेडी कंप्लीट किए। पूना में अभी अभी पूना को जो गर्ल्स कैंपस है उसमें हमने एक बड़ी शानदार नई बिल्डिंग बनाई, उसका इनाग्रेशन अब भी हुआ।
जी।
वो इंटरनेशनल लेवल की स्कूल है और वो बिल्डिंग और उसके जो लैब्स, लेबोरेटरीज जो है, लाइब्रेरी है, आप वो सब देखिए, it is on par with international level.
Zaheer Kazi साहब, जैसा इतनी आपकी ये अचीवमेंट्स है जो आपने अंजुमन को अपना वक्त दिया चौदह साल में और अंजुमन को एक ऐसे तबके पे लेके आ गया कि आज देश भर में, दुनिया भर में माशाअल्लाह सब उसे जानते हैं। और मेन अंजुमन के साथ जब भी अंजुमन का नाम आता है वहाँ ज़हीर काजी का नाम आता है क्या ज़हीर काजी ने अपनी छवि वैसी बनाई है। तो सर वैसा बोलते हैं ना, जैसा एक नाम जब सी जैसा बड़ा नाम होता है उतनी बड़ी जिम्मेदारी आती है, तो ये कैसे टैकल कर लेते हो? आपको कभी ऐसा नहीं होता कि इतनी सब चीज़ें दिमाग में रखना है, इतना बड़ा इदारा चलाना है, तो इसमें कितनी डिफ़िकल्टी आती है? क्या ओके हाँ क्या आपने वैसा मैनेजमेंट रखा है क्या, क्या एग्जैक्टली कैसा जी।
देखिए दो चीज़ है, आ, इतना बड़ा अदारा चलाना कुछ मामूली काम नहीं है।
हम्म। वही बिल्कुल।
बहुत सारे स्पीड ब्रेकर्स आते, परेशानी आते, लेकिन एक बात बताता चलूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा अंजुमन की तरफ उनकी उनकी ऊपर से नज़र है और हमारे बुज़ुर्गान बुज़ुर्गों ने जो अच्छे काम करके गए हैं इस इदारे को बढ़ाने में, उनकी नेक ख्वाहिशात हैं, उनकी दुआएं हैं और मुश्किल मुश्किल के दौर में ग़ैबाना मदद आई जाती है, ये हमारा तजुर्बा रहा।
हम्म।
एक दूसरा, हमारी जो टीम है अंजुमन इस्लाम की, वो बड़ी लायक टीम है, पेट भरे हुए खौफ़ खुदा वाले लोग हैं, अपना वक्त देते हैं, अपना पैसा भी खर्च करते हैं और जहाँ नेक नीयती है, ईमानदारी है, वहाँ तो बरकत होनी चाहिए। और ये इदारा इसलिए चल रहा है अच्छा क्योंकि टीम भी बहुत अच्छी है। मेरे जो साथी हैं वो बहुत मेहनत करते हैं, बड़े काबिल लोग हैं और उनमें भी दूर अंदेशी है। तो एक टीम टीम भी बहुत इम्पोर्टेंट अहम रोल अदा करती है।
एक आखिरी चीज़ आपसे पूछना चाहूँगा, जैसे हमेशा आपसे मुलाकात होने का वक्त नहीं मिलता, आपका काफ़ी बिज़ी शेड्यूल होता है। एक जो यूथ होती है, मुसलमान यूथ, खाली मुसलमान नहीं, हम बोलेंगे सारी यूथ जो होती है, एजुकेशन की नज़रिए में आप आपने देखा है, आपका एक्सपीरियंस है, लोगों को एजुकेशन कितना ज़रूरी है। तो इन लोग में आप आने वाले यूथ को, जो कि एक जनरेशन अभी देख रहे हैं कि कई हद तक एक अलग राह पे जा रही है, मोबाइल का ज़माना आ गया, ज़िंदगी लोग की मोबाइल में निकल रही है, घर में कोई बैठे भी रहेगा, चार जने तो छः जने सबके हाथ में मोबाइल ही रहेगा। तो आप ऐसे बच्चे लोग को, यूथ को और उनके माँ बाप को क्या मैसेज देना पड़े चाहेंगे F3 की न्यूज़ की तरफ?
हाँ, हमारे ख़ास करके हमारे कौम के और दूसरे भी गरीब दूसरे कौम के बच्चों को, उनके वालिदैन को ये बताऊंगा कि तालीम ही एक चीज़ है जो तुम्हारे सब मसाइल का हल है और वो तालीम ऐसी होनी चाहिए, आला तालीम, और आज के दौर में हुनर की जो तालीम है उसको ज़ोर दिया जाता है, जिसको अंग्रेज़ी में स्किल कहते हैं। अभी पूरे हिंद पूरी दुनिया भर में रीस्किलिंग शुरू हो गया है। अगर आपको आर्ट्स कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं तो सिर्फ आर्ट्स नहीं है, उसके साथ साथ वोकेशनल ट्रेनिंग, स्किल की ट्रेनिंग सब जगह दी जाती है, जो हिंदुस्तान में भी शुरू होने जा रही है। और हिंदुस्तान की जो नई पॉलिसी बनी है वो बहुत अच्छी पॉलिसी है तालीम के ज़रिए से देखो आप तो, और उसमें इस पे ज़ोर दिया गया है कि बच्चों को शुरू से टेक्निकल एजुकेशन दिया जाए। और हुनर के अंदर ये मानी हुई बात है पूरे हिंदुस्तान में और हिंदुस्तान के बाहर भी कि मुसलमानों के बच्चों को जो हुनर है उनकी पकड़ किसी और की नहीं उतनी, तो हमको उस पर भी ज़रा थोड़ा ध्यान देना होगा। और वालिदैन से ये कहूँगा कि हमारे लड़कियाँ आजकल पढ़ रही हैं लेकिन लड़के नहीं पढ़ रहे हैं, तो ज़रा लड़कों पे ध्यान रखिए, उनके लाड आप कर रहे हैं लेकिन इतने भी लाड मत कीजिए ताकि वो बेकाबू ना हो जाए। हम आजकल देख रहे हैं सब इदारों में, सिर्फ हमारे यहाँ नहीं बल्कि हर कौम में देखा जा रहा है कि लड़कियाँ बहुत अच्छा पढ़ रही हैं, लड़के कम पढ़ रहे हैं। और ख़ास करके हमारे यहाँ जो एक माइंडसेट है कि दो बच्चों में से किसको पढ़ाना है तो बोला नहीं लड़के को पढ़ाएंगे, लड़की को और कोई स्कूल में भेजेंगे, लड़के को अच्छी स्कूल में भेजें। ये मत सोचिए। इस तरह से आप अपने बच्चों को बिगाड़िए मत और थोड़ा उन पर ध्यान भी रखिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे ज़हीर काज़ी, अंजुमन के प्रेसिडेंट। मैं जुनैद शेख, F3 News की तरफ से। Thank you.